Hello and welcome to Great Online Academy. दोस्तों मेरा नाम है रविंद्र। आज मार्केटिंग के पहले वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे बेसिक्स ऑफ इकोनॉमिक्स को, types of economics, sectors of Indian economy and types of market. जो भी हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उनमें किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं इकोनॉमिक्स और मार्केटिंग से, उन सभी क्वेश्चंस के पैटर्न पे मैं सारे लेक्चर्स को सेट करूंगा। हम जितने भी टॉपिक्स पढ़ेंगे वो सभी क्वेश्चन बेस्ड होंगे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स स्कोर करने की तरफ मैं आपको लेके जा सकूं। ये टॉपिक 12 नंबर का आपके Junior Executive exam में आएगा और 6 नंबर का आपके Executive के एग्ज़ाम में आएगा। तो आप लोग इस टॉपिक को ऐसे समझ के चलते रहिए। ये टॉपिक बहुत ही आसान है। इस टॉपिक को आपको बस देखते चलना है। इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, कोई भी क्वेश्चन आपको मेरे पढ़ाए हुए लेक्चर से बाहर नहीं मिलेगा। तो मेरे साथ आप लोग पढ़िए और सारे जितने भी क्वेश्चंस आते हैं 12 में से 12 मार्क्स आप लोग स्कोर करिए। तो चलिए फ्रेंड्स, सभी टॉपिक्स को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बेसिक्स ऑफ इकोनॉमिक्स की, लेकिन अगर उसके पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। तो चलिए बच्चों, अब हम लोग समझते हैं बेसिक्स ऑफ इकोनॉमिक्स। इस लेक्चर को मैंने इंग्लिश और हिंदी दोनों में बनाया है, क्योंकि बहुत सारे मेरे व्यूवर्स हमेशा कमेंट करते रहते हैं, सर आप लेक्चर को हिंदी में बनाया करिए, हमें समझ में नहीं आता है। तो अब से मैं मार्केटिंग के जितने भी लेक्चर्स लाऊंगा economics and marketing के, सारे लेक्चर्स इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहेंगे। बाय लैंग्वेज PDF मैं आपको दूंगा। आप हमारा PDF टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। ये सभी चीज़ें आपको जितने भी हमारे मार्केटिंग के PDF है वहाँ पे मिल जाएंगे। तो चलिए समझते हैं सबसे पहले पॉइंट को। चलिए, पहला पॉइंट है इकोनॉमिक्स का जो डिफिनीशन है वो क्या है। तो देखिए, इकोनॉमिक्स या अर्थशास्त्र ये वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन, उत्पादन मतलब प्रोडक्शन, वितरण, उनको किस तरीके से हम लोग बांटते हैं उसका डिस्ट्रीब्यूशन, और उपभोग, जो हमारा कंज्यूमर है उन गुड्स एंड सर्विसेज को कैसे कंज्यूम करता है, इन सभी की जो सोशल स्टडी है, जो भी हम समाज या हमारे वर्ल्ड में जितनी भी चीज़ें किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन से रिलेटेड है, या सिर्फ उनके डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड हो, या सिर्फ कंजम्पशन, या तीनों या तीनों प्रोसेस इन्वॉल्व हो, अगर उसकी स्टडी हम लोग करते हैं किसी भी सोसाइटी पर, किसी भी मार्केट पर, या किसी भी कंट्री या पूरे वर्ल्ड पर, तो उसको हम लोग कहते हैं अर्थशास्त्र। सेकेंड पॉइंट है Adam Smith is the father of modern economics.
आज का जो आधुनिक अर्थशास्त्र जो आज के समय में यूज़ होता है, सभी कंट्रीज जिन कॉमन टर्म्स को यूज़ करती हैं, जो कैपिटलिज्म है या सोशलिज्म है, इस तरह के जो कॉमन टर्म्स है इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, ये सभी वर्ड्स या कहें कि पूंजीवाद के ऊपर एक स्पेशल बुक लिखकर वेल्थ ऑफ नेशंस 1776 में एडम स्मिथ ने वेल्थ ऑफ नेशंस बुक लिखी। पूंजीवाद अर्थशास्त्र जो है कि किस तरीके से पैसे से पैसा बनाया जाए। अगर आपके पास पैसा है तो आप पैसा बना सकते हैं, आपके पास पैसा नहीं है तो आप पैसा नहीं बना सकते, क्योंकि सबसे पहले पैसा बनाने के लिए आपको पैसा चाहिए। ये जो कॉन्सेप्ट है वो वेल्थ ऑफ नेशंस बुक में एडम स्मिथ जी ने दिया। इसके बाद से आधुनिक अर्थशास्त्र के जो जनक है वो एडम स्मिथ जी को माना जाता है। देखिए थर्ड पॉइंट में अब हम लोग समझेंगे कि सूक्ष्म अर्थव्यवस्था क्या है या समष्टि अर्थव्यवस्था क्या है, micro economics and macro economics. Micro economics में हम लोग बात करेंगे किसी एक इंडिविजुअल, कोई एक इंसान, कोई एक व्यक्ति जिसकी अर्थव्यवस्था हम लोग समझना चाहते हैं। जैसे अगर हम अपना ही एग्जाम्पल लें तो अगर हम समझना चाहते हैं कि हम किस तरीके से, अगर हम अपने पूरे घर में या अपने सोसाइटी में किस तरीके से किसी गुड, किसी भी वस्तु का प्रोडक्शन करते हैं या उसका हम लोग कंजम्पशन करते हैं या कुछ लोगों को किस तरीके से बांटते हैं, इन सभी चीज़ों में जो हमारा खर्च आता है, जो भी मेंटेनेंस आता है, उसकी अगर हम लोग स्टडी करेंगे, या फिर अगर एक इंडिविजुअल मार्केट ले लें, कोई एक छोटा सा मार्केट जिसमें एक एरिया का मार्केट हो सकता है या एक ज़िले का मार्केट हो सकता है या किसी विलेज का मार्केट हो सकता है। अगर इतने छोटे लेवल पर हम किसी भी अर्थशास्त्र से रिलेटेड टर्म्स को स्टडी करते हैं तो हम लोग कहेंगे कि वो माइक्रो इकोनॉमिक्स के लेवल पे हो रहा है। अगर इसी तरीके से हम लोग बड़े लेवल पे चले जाएं, अगर हम लोग सीधा कंट्री के लेवल पे बात करें तो कंट्री के लेवल पे बात करने के लिए हमको और टर्म्स को समझना पड़ेगा। छोटे लेवल पे हम लोग कुछ ही चीज़ों को समझ लेते हैं, जैसे इन्वेस्टमेंट कितना हुआ, उससे रेवेन्यू कितना आया, मेंटेनेंस कॉस्ट कितना जा रहा है, मार्केट के क्या क्या फीचर हैं, डिमांड कितना है, सप्लाई कितना है, इन सभी चीज़ों को समझ के माइक्रो इकोनॉमिक्स को पूरी तरीके से हम लोग समझ लेते हैं। बट मैक्रो इकोनॉमिक्स में बहुत कुछ समझना पड़ता है, जैसे कि जीडीपी समझना पड़ता है, देश की जो नेशनल इनकम हो रही है वो कितनी हो रही है, ये इस तरीके के जो फैक्टर्स हैं, हमारा जो शेयर मार्केट है वो कैसा चल रहा है, अभी इन्वेस्टमेंट पूरे देश में कैसी चल रही है। सो अगर इस तरीके से हम लोग किसी भी इकोनॉमिक्स को समझेंगे जो काफ़ी लार्ज स्केल पे और काफ़ी सारे टर्म्स को लेकर होगी, तो अब हम लोग कहेंगे कि हम लोग मैक्रो इकोनॉमिक्स के टर्म्स में बात कर रहे हैं। चले बच्चों, अब हम लोग समझते हैं इकोनॉमिक्स के कितने टाइप्स होते हैं।
अलग-अलग कंट्रीज किस किस तरीके से अलग-अलग टाइप की इकोनॉमिक्स को चूज़ करती हैं अपने मार्केट के लिए या अपने कंट्री के डेवलपमेंट के लिए, या जो हम लोग सुनते हैं कि ये नेशन डेवलपिंग नेशन है या कोई नेशन डेवलप्ड नेशन हो चुका है, तो ये सब जो प्रोग्रेस है वो कैसे होता है, वो बेसिकली डिपेंड करता है कि किस तरीके के इकोनॉमी को उस देश ने चूज़ किया था। सबसे पहले हम लोग समझेंगे पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को। देखिए, ये ऐसी अर्थव्यवस्था है जिसमें मार्केट को कंप्लीटली फ्री छोड़ दिया जाता है। जब हम मार्केट को कंप्लीटली फ्री छोड़ देते हैं तो वो अपने तरीके से इवॉल्व करता है। अगर वहाँ पे डिमांड ज़्यादा है चीज़ों की तो वहाँ के जो लोग हैं उस चीज़ को सप्लाई जल्दी करेंगे। वो हमेशा देखते रहते हैं मार्केट के लोग, जो भी पर्सन बिजनेस करता है, जो भी मार्केट में रहता है, वो उसी चीज़ की सप्लाई देना चाहता है जिस चीज़ की डिमांड हो। बट अगर कहीं पे इस चीज़ का ध्यान ना रखा जाए कि अगर किसी चीज़ की डिमांड है ही नहीं, हम उसकी सप्लाई दे दें, अगर कंट्रोल कोई और करता है, मार्केट प्लेयर कंट्रोल नहीं करता है, जैसे कि अगर गवर्नमेंट कंट्रोल करे तो गवर्नमेंट हर एक चीज़ों को हर एक मार्केट के लिए स्टडी ऑल द टाइम नहीं कर सकती। वो ओवरऑल स्टडी करती है, पूरे कंट्री के हिसाब से वो चीज़ों को कंट्रोल रखना चाहती है। अगर हम चाहते हैं कि किसी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे हमको 10 तरीके के कंपनी प्रोडक्ट बना के दे, तो ये तभी हो सकता है जब हम मार्केट को कम्प्लीटली फ्री छोड़ें। जो भी उस प्रोडक्ट को बनाना चाहता है वो बना सके, वो जैसे भी चार्जेस को लेना चाहता है वो ले सके, वो जैसी अपनी सर्विसेज दे रहा है वो दे सके। उस पर सर्विसेज देने का कोई दबाव ना हो कि आपको इतनी ही कंट्रोल की सर्विसेज देनी है, इतनी क्वालिटी आपकी होनी ही चाहिए। इस तरीके का अगर दबाव मार्केट पे ना रहे, मार्केट को कम्प्लीटली फ्री छोड़ दिया जाए, गवर्नमेंट का इंटरवेंशन मार्केट में बिल्कुल भी ना हो, जिसके पास पैसा है वो मार्केट में इन्वेस्ट करे और नए प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करे। इस तरीके के इकोनॉमिक्स को हम लोग कहते हैं पूंजीवादी। जहाँ पे पूंजी होगी वहीं पे डेवलपमेंट होगा। जैसे जैसे मार्केट में पूंजी बढ़ेगी वैसे वैसे डेवलपमेंट बढ़ता जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कॉम्पिटिटिवनेस ज़्यादा होती है। जब भी इन्वेस्टर्स किसी भी चीज़ में इन्वेस्ट करेंगे तो वो उस चीज़ से जो प्रॉफिट बनाते हैं वो दोबारा इन्वेस्ट करते हैं, तो लगातार जो इन्वेस्टमेंट है वो मार्केट में होता रहता है। तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी क्या होती है, इसमें लगातार आपको लगातार हर एक प्रोडक्ट एंड सर्विसेज में कॉम्पिटिटिवनेस देखने को मिलती है, जिसके वजह से क्वालिटी में भी सुधार आता है। सबसे अच्छा एग्जाम्पल अगर आप लोग लेंगे तो यूएसए हो गया।
जहाँ पे मैक्सिमम चीज़ें प्राइवेट सेक्टर के पास हैं। यूएसए, फ्रांस, इस तरह की जो कंट्रीज़ हैं, यहाँ पे मैक्सिमम चीज़ें प्राइवेट प्लेयर्स ही कंट्रोल करते हैं। कोई भी प्रोडक्ट या सर्विसेज वहाँ पे प्राइवेट कंपनीज ही बनाती हैं। इसलिए आप लोगों ने मैक्सिमम देखा होगा कि यूएसए में जो प्रोडक्ट्स बनते हैं वो काफ़ी जल्दी बन जाते हैं एंड उनकी क्वालिटी भी काफ़ी हद तक अच्छी होती है। जापान भी एक ऐसी इकोनॉमी है, चाइना भी टोटली तो कैपिटलिस्ट नहीं कर सक कह सकते क्योंकि गवर्नमेंट का इंटरवेंशन चाइना में काफ़ी रहता है, लेकिन वहाँ पे भी कैपिटल कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को काफ़ी हद तक स्टार्टिंग में, जब चाइना का स्टार्टिंग फेज था तब काफ़ी हद तक वहाँ पे चाइना में कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को डेवलप होने के लिए छूट दी गई थी। सो चाइना इसी तरीके से धीरे धीरे इवॉल्व करता आया है। नेक्स्ट जो इकोनॉमी है वो है सोशलिस्ट इकोनॉमी या समाजवादी अर्थव्यवस्था। इसमें क्या होता है कि गवर्नमेंट चाहती है कि जिस इंसान के पास पैसा नहीं है उसको भी किस तरीके से पैसा पहुंचाया जाए। इसमें क्या होता है कि गवर्नमेंट डिमांड्स और सप्लाई को अपने कंट्रोल में रखती है। वो चाहती है कि जिस तरीके से पूरे कंट्री में डिमांड होनी चाहिए जिस प्रोडक्ट की, उससे ज़्यादा आप सप्लाई मत दो, या अगर हमको एक्सपोर्ट करना है तभी गवर्नमेंट चाहती है कि ज़्यादा सप्लाई दी जाए। तो इस तरीके की अर्थव्यवस्था में ज़्यादा ध्यान क्या दिया जाता है कि जो हमारे पीपल हैं उनका भला हो सके, जो हमारे लोग हैं उनका भला हो सके, सबके पास पैसा आ सके। इस तरह के इकोनॉमी में जो गवर्नमेंट कंपनीज है वो ज़्यादा होती हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि कुछ ऐसे जैसे सऊदी अरबिया हो गया या ओमान हो गया, इस तरीके की कंट्रीज़ में गवर्नमेंट कंपनी ही मैक्सिमम काम को करती हैं। वेनेजुएला भी एक ऐसा एग्जाम्पल था जिसने सोशलिस्ट इकोनॉमी को अपनाया था और वो लगातार अपने लोगों का भला करता गया। लास्ट में वेनेजुएला पूरी तरीके से डूब गया। धीरे धीरे अगर आप लगातार लोगों का सिर्फ कल्याण करते जाएंगे और मार्केट को फ्री नहीं छोड़ेंगे तो मार्केट में जो डेवलपमेंट है वो रुक जाएगा। तो सोशलिस्ट इकोनॉमी का एक ड्रॉबैक है कि इसमें मार्केट कभी भी इवॉल्व नहीं कर पाता, वो अच्छे तरीके से रन नहीं करता। जैसे कि आप देखते होंगे अगर कोई बहता पानी है, अगर वो कहीं पर रुक जाए तो उसमें काफ़ी चीज़ें जमा हो जाती हैं और वहाँ पे कई जो हमारे इंसेक्ट्स हैं वो जन्म लेने लगते हैं। तो सोशलिस्ट इकोनॉमी भी एक इसी तरह की इकोनॉमी है जिसका फ़ायदा तो है, इसमें लोगों का कल्याण बहुत होता है, लेकिन धीरे धीरे मार्केट का इवॉल्वमेंट जो है वो एक तरीके से ख़त्म हो जाता है। तो उस कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट में जो डिफरेंस आप लोग समझे होंगे, कैपिटलिस्ट पूरी तरीके से मार्केट को इवॉल्व होने देता है, सोशलिस्ट जो है वो इसको अपने कंट्रोल में रखता है, कंप्लीट इवॉल्वमेंट नहीं होने देगा और ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देगा कि लोगों का किस तरीके से भला किया जा सके।
एक इकोनॉमी और होती है मिक्स्ड इकोनॉमी, जिसमें कुछ सेक्टर को कैपिटलिस्ट रखा जाता है और कुछ सेक्टर को सोशलिस्ट रखा जाता है। सो मिक्स्ड इकोनॉमी क्या होती है, इसमें हम लोग कुछ मार्केट को तो फ्री छोड़ देंगे कि आपको जैसे इवॉल्व करना है करो, मतलब कुछ प्राइवेट कंपनीज को काम करने देंगे और कुछ गवर्नमेंट कंपनीज को काम करने देंगे। तो आप हमारा जो इंडिया है वो एक मिक्स्ड इकोनॉमी है। यहाँ पे आप सभी लोग देखते होंगे गवर्नमेंट कंपनीज भी हैं और प्राइवेट कंपनीज भी हैं। तो इन दोनों कंपनीज के होने की वजह से क्या होता है कि हमको दोनों का बेस्ट मिलता है। इसलिए इंडियन इकोनॉमी कभी भी फेल नहीं करती, वो लगातार बढ़ती ही जा रही है। जब से हमारे देश का इंडिपेंडेंस हुआ है तब से इंडियन इकोनॉमी लगातार बढ़ती जा रही है। सो मिक्स्ड इकोनॉमी को अपनाने की वजह से इंडिया का जो बेनिफिट है वो बहुत ही ज़्यादा है। चलिए अब हम लोग समझते हैं जो भारत की अर्थव्यवस्था है वो किन क्षेत्रों में मुख्यतः डिवाइड की गई है। ये सभी जो क्षेत्र हैं वो गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन पे बेस्ड है। सबसे पहला हमारा है प्राइमरी या फिर प्राथमिक। जो प्राइमरी सेक्टर है ये जो भी हमारे नेचुरल गुड्स हैं, जैसे एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितने भी गुड्स हैं, जो भी फसल हम उगाते हैं, इन सभी क्षेत्रों से रिलेटेड जितना भी हमारा प्रोडक्शन है वो सारा किस में आएगा, प्राइमरी में। जो हमारा फॉरेस्ट्री हो गई, जैसे वुड, हमारी लकड़ी को हम लोग सप्लाई करते हैं, कारपेंट्री का जो वर्क होता है उसके लिए, फिशिंग, मछली पालन, इसमें क्या होता है कि ये सारी नेचुरल फॉर्म में ही तो होती हैं। ये जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उसको हम लोग इंडस्ट्रीज़ में तो पैदा नहीं कर सकते, ये नेचुरल वे में ही आएंगी। तो इस तरीके की जितनी भी चीज़ें जो नेचुरल वे में आएंगी ये सारी की सारी किस सेक्टर में आ जाएंगी, प्राइमरी सेक्टर में, प्राथमिक क्षेत्र में। देखिए भारत को कृषि प्रधान देश कहा जाता है। आज हम भी हमारे भारत में जो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है गुड्स का वो प्राइमरी सेक्टर से होता है, मतलब नेचुरल गुड्स का प्रोडक्शन भारत में सबसे ज़्यादा होता है। तो भारत में अगर हम लोग बात करें सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट कौन सा सेक्टर जनरेट करता है, तो वो हमारा प्राइमरी सेक्टर है, क्योंकि जहाँ पे हम लोग ज़्यादा गुड्स को प्रोड्यूस कर रहे हैं वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट भी तो लगेगा, वहाँ पे मैन पावर भी तो लगेगा। तो अगर आपसे एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन आते हैं कि सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग सेक्टर कौन सा है इंडियन इकोनॉमी का, तो वो है प्राइमरी सेक्टर। सेकंड है हमारा सेकेंडरी सेक्टर। सेकेंडरी सेक्टर में इंडस्ट्री में जो भी गुड्स का मैन्युफैक्चरिंग होती है या जो भी फिनिश्ड गुड, अगर किसी चीज़ को हम लोग लेके आते हैं नेचुरल फॉर्म में, जैसे कि हमको पोटैटो चिप्स बनाना है, तो पोटैटो तो हमारा प्राइमरी सेक्टर से आया, पहले उसको किसी ने उसके बीज को डाला होगा, फिर उसकी फसल को लेके फिर पोटैटो का जो फाइनल गुड है वो आया होगा इंडस्ट्री में। तो प्राइमरी सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट तो हुआ उसमें, बट पोटैटो की फाइनल जो मैन्युफैक्चरिंग है वो कहाँ पे हुई? इंडस्ट्री में। तो जो हमारा चिप्स है वो एक फिनिश्ड गुड है। तो चिप्स किस में आ जाएगा? चिप्स की मैन्युफैक्चरिंग वो आ जाएगी सेकेंडरी सेक्टर में। आप लोग ये नहीं सोचेंगे कि वो प्राइमरी सेक्टर में आएगा, क्योंकि वहाँ पे आलू का उपयोग हो रहा है तो वो प्राइमरी सेक्टर में आएगा। जो हमारा फाइनल स्टेज है गुड्स, जो हमारा मार्केट में आने वाला है गुड, वो जहाँ से प्रोड्यूस होके आता है उस सेक्टर को हम लोग देखते हैं। इसी तरीके से जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी है, इलेक्ट्रिसिटी भी देखिए एक तरह से वर्चुअली कोई इलेक्ट्रिसिटी देखता तो नहीं है, बट ये एक गुड ही है, ये एक तरीके की वस्तु ही है जिसको लोगों को दिया जाता है काफ़ी चीज़ों को चलाने के लिए। जैसे जितनी भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है या जो हमारे मोटर जनरेटर है, किसानों को मोटर चलाने के लिए चाहिए, जनरेटर चाहिए उनको, तो इस तरीके की जितनी भी चीज़ें हैं, ये इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड जितनी भी इंडस्ट्रियल चीज़ें मैन्युफैक्चर होंगी, चाहे मोटर हो, जनरेटर हो या इलेक्ट्रिसिटी हो, डायरेक्ट जो हमारी कंपनीज इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करती हैं, एनटीपीसी जो भी हमारे पावर प्लांट हैं, वो सारे किस में आ जाएंगे? इंडस्ट्रीज में आ जाएंगे। तो जितनी भी इंडस्ट्रीज हो गई जो किसी भी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चर करेंगी, वो सारी आएंगी सेकेंडरी सेक्टर में। वाटर सप्लाई, कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन की भी इंडस्ट्रीज होती हैं। कंस्ट्रक्शन हमेशा किसी इंडस्ट्री के द्वारा किया जाता है जो एक बिल्डिंग को बना के आपको देती है। तो बिल्डिंग एक वस्तु है जो एक इंडस्ट्री ने प्रोड्यूस किया है, किसी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री ने। तो जो भी चीज़ें फाइनल गुड्स के तरीके से आएंगी, जिसको डायरेक्टली आप यूज़ कर सकते हैं, जो नेचुरल फॉर्म में नहीं है, तो जो नेचुरल फॉर्म में नहीं है जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें आ जाएंगी अब सेकेंडरी में। और जो नेचुरल फॉर्म की चीज़ें हैं जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं वो आएंगी प्राइमरी सेक्टर में। इसको आप लोग समझेंगे, प्राइमरी और सेकेंडरी में बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। दोनों में हम लोग जो चीज़ें हम लोग यूज़ करते हैं उसी का प्रोडक्शन करते हैं, बट जो नेचुरल चीज़ें हैं वो प्राइमरी में आ जाती हैं और जिनको इंडस्ट्रीज़ की ज़रूरत पड़ती है वो सारी की सारी सेकेंडरीज में आ जाती हैं। टर्सरी सेक्टर क्या होता है? ये एक सर्विस सेक्टर है। यहाँ पे किसी भी गुड का प्रोडक्शन नहीं होता है, कोई भी वस्तु निर्माण यहाँ पे नहीं किया जाता, यहाँ पे सेवाओं का निर्माण किया जाता है। जैसे कि आप किसी भी होटल में जाते हैं, किसी भी रेस्टोरेंट में जाते हैं, या आप इंश्योरेंस करवाते हैं, बीमा करवाते हैं अपना, ट्रांसपोर्टेशन के लिए आप जाते हैं, कोई भी ट्रांसपोर्ट सर्विस लेते हैं, तो ये क्या है, आपको एक वक्त तक उस बस को यूज़ करना है, फिर उससे उतर जाना है। आपको कोई गुड दिया नहीं गया, आपने उसका इस्तेमाल किया कुछ समय तक, तो एक तरीके से वो आपको सर्विस दे रहा है। कोई भी टीचर है, जैसे मैं ही हूँ, तो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो मैं एक टर्सरी सेक्टर में काम कर रहा हूँ। तो टर्सरी सेक्टर जो है ये नेशनल इनकम में सबसे ज़्यादा योगदान देता है।
इंडिया में अगर हम लोग बात करें सबसे ज़्यादा पैसा कौन सा सेक्टर बनाता है, तो वो है टर्सरी सेक्टर। बैंकिंग का सेक्टर जो है, आईटी इंडस्ट्रीज़ का जो सेक्टर है, इन्हीं चीज़ों से भारत में सबसे ज़्यादा पैसा आता है और ये सारे सर्विस सेक्टर हैं। तो सर्विस सेक्टर की जो इकोनॉमी है हमारे इंडिया को, इंडिया को सर्विस सेक्टर की इकोनॉमी भी कहते हैं। और भारत कृषि प्रधान देश है, मतलब यहाँ पे जो ज़्यादा प्रोडक्शन होता है वो एग्रीकल्चर गुड्स का होता है, इसलिए कृषि प्रधान देश है। और अगर इकोनॉमिक्स के वर्ड्स में बात करें तो सर्विस सेक्टर जो है हमारे इकोनॉमी का सबसे बूस्टेड है, सबसे ज़्यादा इंडिया के नेशनल इनकम को यही बढ़ाता है। सेकेंडरी सेक्टर में क्या होता है, जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं ये सबसे ज़्यादा टैक्स को पे करती हैं। तो प्राइमरी सेक्टर में आप लोग ये समझ गए होंगे कि सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट, सेकेंडरी में सबसे ज़्यादा टैक्स और टर्सरी में सबसे ज़्यादा नेशनल इनकम। चलिए इकोनॉमिक्स को सभी लोग पीछे समझे काफ़ी चीज़ें। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे मार्केटिंग या मार्केट को सबसे पहले हम लोग समझेंगे। आने वाले लेक्चर्स में मैं इकोनॉमिक्स से रिलेटेड और जो हमारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उन सभी को मार्केटिंग के टॉपिक के साथ लेता रहूँगा। आज हम लोग सबसे पहले समझेंगे टाइप्स ऑफ मार्केट को। तो देखिए, सबसे पहला हमारा मार्केट टाइप है परफेक्ट कंपटीशन का। पूर्ण प्रतियोगिता जिस मार्केट में होगी यही मार्केट सबसे बेस्ट मार्केट माना जाता है। सारे जो वर्ल्ड के इकोनॉमिस्ट हैं वो परफेक्ट कंपटीशन के मार्केट को ही सबसे अच्छा मानते हैं। किसी भी इकोनॉमी के ग्रोथ के लिए, किसी भी कंट्री के ग्रोथ के लिए उसके इकोनॉमी में परफेक्ट कंपटीशन होना चाहिए। उसका जो मार्केट है वो एक परफेक्ट कंपटीशन के कैटेगरी में आना चाहिए। तो इसमें क्या होता है, किसी भी अगर हम गुड्स को लेते हैं, कोई भी एक वस्तु, उसका जो प्रोडक्शन है वो बहुत सारी कंपनीज करते हुए आपको मिलेंगी। ऐसा नहीं है कि वहाँ पे किसी एक सामान को कोई एक कंपनी ही आपको दे रही है। अगर एक कंपनी ही देगी तो क्या होगा, वो उस मार्केट में मन चाहे तरीके से काम कर सकती है, उसका खुद का अपना साम्राज्य हो जाएगा। बट अगर कई कंपनीज आएंगी तो उनके ऊपर एक कॉम्पिटिटिव दबाव बनेगा, जिसके वजह से वो ज़्यादा बेटर परफॉर्म करेंगे। उससे क्या होगा कि उस सारे गुड्स का कॉस्ट भी कम होगा, उसकी क्वालिटी भी बढ़ेगी। जैसे कि आप ये देख सकते हैं एयरटेल एंड जियो। देखिए, जब तक जियो नहीं आया था, एयरटेल एक जीबी डाटा को लगभग 96 या 98 रुपीस में देता था। लेकिन जियो के आने के बाद जियो हर दिन आपको डेढ़ जीबी डाटा देने लगा सिर्फ दो सौ रुपये में।
तो ये जो कंपटीशन है ये कैसे क्रिएट हुआ? जब मार्केट को, टेलीकॉम इंडस्ट्री को इंडियन गवर्नमेंट ने फ्री छोड़ दिया, तो ये जो टेलीकॉम इंडस्ट्री का मार्केट है ये इंडियन गवर्नमेंट के कंट्रोल से बाहर चला गया। अब टेलीकॉम इंडस्ट्री में बीएसएनएल तो है ही, बट इसको प्राइवेट प्लेयर्स में का जो इन्वॉल्वमेंट है उसके लिए फ्री छोड़ दिया गया। तो इसमें जो इन्वॉल्वमेंट हो रहे हैं, जो हमारा प्रो, जो प्रोसेस है या जो हमारा कंपटीशन है वो आगे बढ़ रहा है। वो क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि ये एक फ्री मार्केट है। तो यहाँ पे जो हमारे सेलर्स हैं वो ज़्यादा हो जाएंगे और बायर्स तो पहले से ज़्यादा है। तो सेलर्स के ज़्यादा होने से क्या होगा, हमारा कंपटीशन इंक्रीज होता है और हमारी क्वालिटी बढ़ती है। सेकेंड मार्केट टाइप है मोनोपोली। देखिए अभी हम लोग ने परफेक्ट कंपटीशन की बात की, अब इसका अगर जस्ट अपोजिट हो जाए, आपको जो सेलर है वो एक ही मिले। जैसे अगर जियो नहीं होता तो एयरटेल क्या था, अपने मार्केट में कंप्लीटली अपनी मोनोपोली चलाता, सबसे अच्छी स्पीड पे डाटा उस वक्त वही दे रहा था। तो बाकी कंपनीज तो थी टेलीकॉम की, बट जो सर्विस एयरटेल प्रोवाइड कर रहा था वो हर जगह पे उसका नेटवर्क आता था, लेकिन वो डाटा को बहुत महंगा देता था, वो कॉस्ट को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकता था। पूरे मार्केट पे उसके कॉस्ट को तोड़ने वाला कोई नहीं था उस वक्त, क्योंकि उतने लार्ज स्केल पे किसी ने भी इन्वेस्टमेंट नहीं किया था। तो मोनोपोली में क्या होता है कि एक ही कंपनी होती है जो किसी एक सेक्टर को पूरी तरीके से डोमिनेट करती है। जैसे अगर एग्जांपल के तौर पे ले कि इंडिया में अगर इसरो की बात करें तो अगर स्पेस पे वर्क करना है तो इसरो ही करेगी। तो इसरो जैसे चाहे वैसे काम करे, गवर्नमेंट उस पर प्रेशर डालेगी तो कितना डालेगी, और किसी के पास तो जा नहीं सकती। इसरो नहीं कर रहा है तब भी इतना प्रेशर नहीं डाल सकते, क्योंकि वो करेगी तो अपने मन से करेगी, वो अपने रेपुटेशन के लिए करेगी। इसरो के ऊपर कोई दबाव थोड़ी है कि हाँ इतना काम करके देना ही है। बट हमारे इंडिया में इसरो बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। इसरो एक ऐसा इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशन है जो बिना गवर्नमेंट के प्रेशर के भी हमेशा इंडिया का जो सीना है वो हमेशा चौड़ा करके रखता है। सो इसरो के टर्म्स में मैंने एक एग्जाम्पल को बताया कि इस तरीके से अगर इसरो है, डीआरडीओ है, या हमारे जो गवर्नमेंट जो भी पीएसयूज हैं, जैसे कि एनटीपीसी था, पहले क्या था कि सारे का सारा इलेक्ट्रिसिटी का जितना भी डेवलपमेंट था वो सिर्फ गवर्नमेंट कंपनीज करती थी। इलेक्ट्रिसिटी के सेक्टर में प्राइवेटाइजेशन बाद में आया है। तो क्या होता था कि आप सभी लोगों ने देखा होगा कि बिजली बहुत कटती थी, मेंटेनेंस जल्दी नहीं होता था। तो इस तरीके की जो एक एक एरिया की जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड थी एक एक स्टेट की, वो अपनी मोनोपोली चलाती थी। उसके वजह से वहाँ पे उतना अच्छी सर्विसेज नहीं हो पाती थी जितनी होनी चाहिए। बट प्राइवेट प्लेयर्स के आने के बाद ये सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। तो मोनोपोली मतलब एकाधिकार राज, आपका ही पूरे क्षेत्र पे राज है। थर्ड है हमारा ओलिगोपोली। ओलिगोपोली क्या होता है? इसमें ये मोनोपोली से थोड़ा सा डिफरेंस है। देखिए, मोनोपोली में क्या होता है कि एक ही कंपनी होती है। इसी तरह मोनोपोली की तरह होता है डुओपोली। इसमें क्या होता है, किसी एक सेक्टर के लिए दो कंपनी है, मतलब थोड़ा बहुत कंपटीशन इंक्रीज कर दिया। जैसे कि आप मान सकते हैं कि सबसे पहले कोल इंडिया थी, सारे कोल का जो हमारा प्रोडक्शन है या जो भी हमारे हैंडलिंग है कोल की, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर कोल इंडिया ही सारे काम को करती थी। बट धीरे धीरे कुछ और कोल माइंस आ गई, कुछ ऐसे हमारे जो लिग्नाइट पीट कोल के लिए अलग से कंपनीज को बना दिया गया। तो इस तरीके से जो कंपनीज और आ गई, अगर एक से दो कंपनीज हो जाए किसी भी सेक्टर में तो वो चीज़ हो जाएगी डुओपोली। अब अगर दो से ज़्यादा हो जाए, अब वो चाहे तीन हो, चाहे चार हो, चाहे दस हो, अगर दो से ज़्यादा हो गई और बहुत ज़्यादा नहीं है, मतलब सौ से ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, या आप ये भी कह सकते हैं कि पचास कंपनीज किसी भी एक सेक्टर में ना हो, तो इस तरीके की जो कंपनीज हैं वो आपस में मिलके सारे काम को रेगुलेट कर सकती हैं। जैसे कि आप पहले मानिए कि बीएसएनएल था, तो बीएसएनएल के वक्त बीएसएनएल ही सारी चीज़ों को संभालता था, बट बीएसएनएल के बाद कुछ और जो टेलीकॉम कंपनीज वो इंडिया में आई, फिर धीरे धीरे बहुत आ गई। तो अभी भी टेलीकॉम सेक्टर जो है इंडिया का वो कम्प्लीटली परफेक्ट कंपटीशन की तरफ बढ़ रहा है, बट परफेक्ट कंपटीशन नहीं है। तो अगर परफेक्ट कंपटीशन से थोड़ा पहले की अगर हम लोग बात करें तो वो होता है ओलिगोपोली, जिसमें एक सेक्टर में दो से ज़्यादा कंपनीज काम करना स्टार्ट कर देती हैं, तब माना जाता है कि आगे चल के ये सेक्टर जो है वो परफेक्ट कंपटीशन की तरफ बढ़ेगा। तो ओलिगोपोली डुओपोली से जस्ट आगे का स्टेप है, जब दो कंपनीज आती हैं, दो से ज़्यादा कंपनीज हो जाएंगी तो ओलिगोपोली हो जाएगा। जब दो से ज़्यादा कंपनीज हो गई तो वो चीज़ परफेक्ट कंपटीशन की तरफ बढ़ेगी। इसी तरह जो हमारा फोर्थ पॉइंट है वो है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। देखिए इसमें क्या होता है कि एक ही सेक्टर है, जैसे फूड का सेक्टर है। अब खाना इंसान एक ही तो नहीं खाता है, सेक्टर तो फूड का ही है। तो अब कोई पिज़्ज़ा बना रहा है, कोई बर्गर बना रहा है, तो यहाँ पे फूड का प्रोडक्शन तो बहुत सारी कंपनीज कर रही हैं, बट उनकी डिमांड और सप्लाई अपनी इंडिपेंडेंट है, उनको एक दूसरे से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। कोई पिज़्ज़ा बनाता है, कोई सैंडविच बनाता है, कोई बर्गर बनाता है, कोई वड़ा पाव बना रहा है, कोई ऐसा कोई फूड बना रहा है जैसे डोसा हो गया। इस तरीके की चीज़ें अगर अलग-अलग बनाई जाए तो वो सेक्टर क्या है, कॉम्पिटिटिव नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अलग-अलग आइटम्स का प्रोडक्शन हो रहा है। या आप जैसे म्यूज़िक इंडस्ट्री को सोचें, तो यहाँ पे सभी लोग म्यूज़िक बनाते हैं, बट हर एक आर्टिस्ट का म्यूज़िक जो है वो अलग हो जाता है। कोई आर्टिस्ट क्लासिकल म्यूज़िक बनाता है, कोई पॉपअप बनाता है, कोई हमारा रैप सॉन्ग बनाएगा, कोई अलग तरीके से म्यूज़िक को मिक्स करेगा। तो यहाँ पे दूसरे प्लेयर के होते हुए भी कंपटीशन इंक्रीज नहीं किया जा सकता। तो इस तरीके का जो मार्केट टाइप होता है वो होता है मोनोपोलिस्टिक। चाहे कितने लोग भी आ जाएं, वहाँ पे कंपटीशन कभी भी बहुत हाई नहीं होगा। अगर आप कोई भी डिफरेंट प्रोडक्ट बनाते हैं जो दूसरे प्रोडक्ट से डिफ्रेंशिएट हो सके, तो वो तुरंत ही आपका चलने लगेगा। अब कोई अगर नेहा कक्कर का सॉन्ग सुनता है तो वो सोनू निगम का सॉन्ग सुन के तो खुश नहीं होगा। अगर कोई उदित नारायण का सॉन्ग सुनता है तो फिर वो ए आर रहमान का सॉन्ग सुन के खुश नहीं होगा। सबकी अपनी अपनी चॉइस है। तो मार्केट यहाँ पे क्या है, कस्टमर के चॉइस पे डिपेंडेंट है। यहाँ पे परफेक्ट कंपटीशन नहीं आ सकता। I hope ये सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। जितने भी पॉइंट्स मैंने बताए बिल्कुल अच्छे से आपको समझाया है। इन सभी पॉइंट्स के आप नोट्स बनाइए, चाहे हमारे PDF को फॉलो करिए। PDF हमारे टेलीग्राम लिंक पर मिल जाएगा, जिसका जो लिंक है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। Thank you for watching my video. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।